नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम कक्षा 10 के गणित का पार्ट पुष्टियक शेत्रफल और आयतन को पढ़ेंगे इस पार्ट का दैनिक जीवन में बहुत उप्योगे अब जैसे मान लीजे कि आपको लड्डू बनाने हैं तो लड्डू के आयतन से आपको पता लगेगा कि आपको कितना आटाय बेसन चाहिए अगर आपको गेंद या टेंट बनाना है तो इन दोनों ही गटनाओं में आपको उसके पुष्टियक शेत्रफल से पता लगेगा कि आपको कितना कपड़ाज चाहिए ऐसे कई उधारण हैं, हर उधारण में आपको ये बता लगेगा कि किसी भी सामान को बनाने के लिए आपको कितनी सामगरी चाहिए यह या तो पुरुष्ट्री एक शेत्रफल बताएगा या आयतन बताएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कैसे पुरुष्ट्री एक शेत्रफल और आयतन अलग अलग प्रकार के ठोसों के लिए निकाला जाता है पिछले पुरुष्ट में जो मैंने उधारण दिये, उसके कुछ तस्वीरें आप इस पुरुष्ट में देख सकते हैं या एक से अधिक ठोसों में बढ़ जाएं तो फिर क्या होता है शंकु के छिनक यानी की फ्रस्टम का क्या मतलब होता है उसका पुरुष्टिय क्षेत्रफल क्या होता है और आयतन क्या होता है कक्षा 9 में आपने घनाप, शंकू, बेलन और गोले के प्रुष्टियक शित्रफल और आयतन के बारे में पढ़ा हुआ है लेकिन आप भी जानते हैं कि दैनिक जीवन में सभी वस्तुएं इन चारों प्रकार की नहीं होती है अब पक्षा 10 में हम कुछ इस तरीके की वस्तुओं के बारे में पढ़ेंगे जो कि ज़्यादा दैनिक जीवन से मिल रखते हूँ ये वस्तुओं ऐसी होती है जिनने की छोटे-छोटे भागों में अगर हम बाटें तो वो छोटे भाग इन घनाव, शंकू, बेलन और गोले के रूप में हम देख सकते हैं अब एक तस्वीर देखते हैं, ये एक मालगाडी की तस्वीर है, इसमें तेल का टैंकर आप देख सकते हैं, अब इसे ध्यान से देखिए, इसके दोनों सिरों में अर्थकोला है और बीच में बेलन है तो इस पार्ट में हम इसी तरीके के कुछ ठोसों के बारे में पढ़ेंगे सबसे बहले देखते हैं, ठोसों के सैयोजन का पुष्टी एक शेत्रफिल कैसे निकाला जाता है अब इस तस्वीर को देखिए, ये वही तेल का टैंकर है अब आप देख सकते हैं कि ये जो सिरे हैं जिने कि मैंने ऐरो से दर्शाय हुआ है ये सिरे जब ठोस जुड़ते हैं ये तियों तब ये सिरे छुप जाते हैं तो इनका शेत्रफल पूरे शेत्रफल में नहीं आएगा तो इसलिए हमें ये बात ध्यान रखनी है कि पूरे ठोस का क्षेत्रफल सभी भागों के एक शेत्रफल का योग नहीं है कुछ सिरे इसमें छुप जाते है अब इन तीनों में ठोसों के जो वक्र पुष्ठ हैं वही हमें दिखाई दे रहे हैं अतंस योजिट ठोस का प्रुष्ठी अक शेत्रफल तीनों भागों के वक्र पुष्ठी अक शेतरफल के बराबर होगा तो हमें कक्षा 9 से पता है कि अर्थगोले का वक्र पुष्ठी अक शेत्रफल 2 प्य आड़ स्कूर होता है तो दो बाढ हमने इसे जोडा हुआ है यह चीज है बेलं का पुरुष्टियक शेद्रफल तो इन तीनों को जोड़ करके तेल के टेंकर का पुरुष्टियक शेद्रफल हमने निकाल लिया है जढ़ी एक और उधारन देखते हैं अब मैंने यहाँ पर एक पेंसिल का उधारन लिया हुआ देखने कि pencil का प्रुष्टी एक शेत्रफल कितना होता है वाली जब पूरे pencil को paint करना चाहे तो आपको पना होना चाहिए कि कितना paint लगता है अब pencil को हम एक बेलन और उसके सिरे पर लगे हुए एक शंकू के रूप में देख सकते हैं वहाँ पर फिर आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि ये दोनों सिरे pencil के शेत्रफल में शामिल नहीं है pencil का पूर्ण शेत्रफल, बेलन के वक्रक्षेत्रफल, शंकू के वक्रक्षेत्रफल और बेलन के एक सिरे का शेत्रफल को मिलाकर बनेगा तो ये हो गया बेलन के एक सिरेक का ख्षेत्रफल पायार स्क्वेर ये हो गया शंकू का वक्र ख्षेत्रफल ये हो गया बेलन का वक्र पुष्टिय ख्षेत्रफल इन तिनों के योग से पैंसिल का ख्षेत्रफल हमें पता लगेगा थोसों के संयोजन के आयतन की बात करें तो इसमें थोड़ी सी अलग बात सामने आती है इसमें दो या दो से अधिट थोसों के संयोजन का आयतन हमेशा सभी हिस्सों के आयतनों के बराबर ही होता है चलो उधारन देखते हैं कि बंदूग की गोली बनाने में कितना लेड लगते हैं माना कि गोली एक बेलन और एक अर्थ गोले के संयोजन से बनी है जैसा कि आप इस तस्वीर से जान पा रहे हैं तो दोनों हिस्सों का हम आयतन पहले निकालेंगे और उनका योग करेंगे अब कश्या 9 से आपको याद होगा कि अर्थ गोले का आयतन होता है 2 by 3 pi r cube और बेलन का आयतन होता है pi r square h तो उन दोनों को जोड़ करके पूरे बंदूग की गोली का हमने आयतन निकाल लिया है एक और उधार देखते हैं गुलाब जाम उनका आपको सबको पसंद होंगे आये देखते हैं उससे बनाने में कितनी सामगरी लगती है तो यह थोड़ा अलग प्रकार का गुलाब जाम उन्हें यह गोलाकार नहीं है हलका सा लंबा सा है तो इसको काट करके यह एकदम ओईल के टैंकर जैसा धोत दिखाई दे रहा है तो अब इसके तीन हिस्से हैं दो हिस्से तो अर्थगोले हैं और बीच का हिस्सा बेलन है तो अर्थगोलों का आयतन 2 by 3 पायर क्यों होगा वो दो बार जुड़ेगा इसलिए 4 by 3 पायर क्यों हो जाएगा और बेलन का आयतन पायर स्क्वेर एज तो है अब आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि अगर एक ठोस अपना आकार बदलता है तो क्या होता है अगर एक ठोस अपना आकार बदले या फिर एक या एक से आधिक छोटी-छोटी भागों में तूट जाए तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जितनी सामगरी पहले थी उतनी बाद में भी है तो इसलिए जितना आयतन पहले था उतना ही बाद में भी रहेगा प्रारम में सभी थोसों के आयतन का योग और रूपातरन के बाद सभी थोसों के आयतन का योग बरौबर रहेगा है AQ और विभाजन के बाद आयतन है 27 गुना AY3 का Q तो ये भी AQ भी होगा ये 27 हमें इसलिए पता लगा कि पहले का आयतन और बाद का आयतन बराबर होना चाहिए 27 छोटे-छोटे घनों में हमने तोड़ा हुआ है तो इसलिए दोनों आयतन बराबर होने के लिए छोटे घन की सिरेक की लंबाई AY3 होगी हमने कई तरीके के ठोसों के बारे में पढ़ा लेकिन आप रोज एक चीज के इस्तिमाल करते हैं वो है आपकी बाल्टी उसमें कितना पानी है यह निकालने के लिए आपको उसका आयतन लगेगा लेकिन इस प्रश्ण का उत्तर देने है तो हमने अभी तक ऐसा कोई ठोसा कर नहीं पढ़ा है जिससे की हम उसका आयतन निकाल सके यह नए प्रकार का आकार है शंकू का छिनन इसे फ्रस्टम भी कहा जाता है यह आकार शंकू को उसके आधार के समानतर एक तल द्वारा काट कर छोटे शंकू को हटा कर मिलता है आई यह देखने कैसे यह होता है यह एक शंकू है इसे इसके आधार के समानतर हमने काट दिया और अगर यह बचा हुआ हिस्सा अगर हमने हटा दिया तो यह बाल्टी के रूप का ही कोई आकार बनेगा चलिए जान लेते हैं कि शंकू के छिन्नक का पृष्टियक शेत्रफल और आयतन के क्या सूत्र होता है आयतन होता है 1 by 3 pi h r1 square plus r2 square plus r1 r2 वक्र पृष्टियक शेत्रफल होता है pi r1 plus r2 n और संपूर्ण पृष्टियक शेत्रफल मैं बस यह उपर के और नीचे के सिरे जुड़ जाएंगे जिनका की शेत्रफल निकालना तो हमें आता है यह pi r1 square plus pi r2 square यह जुड़ जाएगा इन सूत्रों से हम उसका आयतन पृष्टियक शेत्रफल वगेरा निकाल सकते हैं इस पार्ठ में हमने पढ़ा कि ठोसो के सेयोजन का पृष्टियक शेत्रफल उन सभी ठोसों के पृष्टियक शेत्रफल के योग के बराबर नहीं होता है कुछ सिरे छिप जाते हैं ठोसों के सयोजन का आयतन उन सभी ठोसों के आयतनों के योग के बराबर होता है ठोस जब एक रूप से दूसरे में परिवर्थित होता है तो प्रारम में जितना आयतन था उतना ही अंत में भी होता है शंकू के छिन्नक के लिए ये सूत्र हम इस्तिमाल कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीदे कि यह आपको पार्ट बहुत अच्छे से समझ में आया होगा इसी तरीके से आप OLA NSS IAT Bombay की मदद से बाकी के भी पार्ट पढ़ें और छोचे से प्राइब कर देरा, देन्नेवाद